आप देख सकते हैं कि एक बड़ा सड़क हादसा शेक पुरा पुलिया मेरट रोड पे हो जाते हैं जिसमें ये ट्रक आप लोग देख सकते हैं आलू की बोरियों से भरा हुआ ट्रक जो है शती गरस्थ हो जाते हैं पूरा का पूरा तहस नैस हो चुका है और किस तरीके से पूरा ये जो है साइड में होकर गिर जाता है टायर जो है उसके अलग निकल जाते हैं पूरा जो है टूटा हुआ इसका आगे से जो हेड़ पाट है और कारेंग यही बताया जा रहे कि अचानक से जो है एक गाएं सामने आ जाती है इस ट्रक के अंदर दो लोग मुझूद ब पूरे तरीके से तहस नहस होके टूटा हुआ है और सारा का सारा साइड में गिरा हुआ। पीछे से भी काफी जो है वड़े वहान आ रहे हैं में चलती हूँ यह सड़क है और किस तरीके से यही वो स्पीड ब्रेकर है जहां पर जो है ब्रेक लगाने की कोशिश की गई यहीं कहीं पर बता जा रहे कि अचानक से एक गाएं जो है वो सामने आ जाती है उसका बचाव कर करने के लिए ड्राइवर जो है अचानक से ब्रेक लगाने की कोशिश करते हैं और तभी जो है स्पीड ब्रेकर पे अचानक से जो ट्रक है वो और नियंत्रित हो जाता है और उसके कुछ जगा आगई आप देखेंगे कि पूरा का पूरा साइड में जाके तेड़ा होके गि अचानक से कोई सामने आ भी जाए तो आप ब्रेक जरूर लगा सके हलें कि क्या कुछ पूरा कारण रहता है वो इसके लिए ड्राइवर से बातशीत करते हैं हालंकि ट्रक में दो लोग मौजूद थे जिनमें से दोनों ड्राइवर जो है वो यहां पर मौके पर है किस तरीक आप लोग सुरक्षित हैं तो ट्रक के अंदर क्या समान लोड़िड है यह अलू की बूरिया है कितनी देर पहले हुआ हादसा सुबह साड़े तीन सुबह साड़े तीन बज़े के करीब हुआ है तो क्या अभी आपने सूचना दिया है क्रेन वगरा के मदद से इसको सीथा हमने देदिया सुचना हमारे पुलिस आई थी जी पुलिस आई थी मौके पर विल्कुल आप लोगों को दिखा देते कि आस पास के लोग यां इकत अजोते और किसी ने देखा था कैसे हुआ था आप सा अलंकि अब देख सकते कि सभी लोग यां पी करते आप भी मुझूत आप भी चला रहे थे हैं तो कैसे एकदम और अंत्रित हो गया ट्राइब भाई ने बता दिया बस वैसे ही खासे एक ही गाए आई थी आप यह जुन डा रहा है तो स्पीड ब्रेकर पर आपने एकदम स्पीड गम कर जा आई जी उसको बचाते बचाते बस जी स्पीड ब्रेकर इसे बिलांसी भी गड़ा और गाड़ी पर आपको चोड तो नहीं आई बिल्कुल सुबह तीन साड़े तीन बजे जो है बड़ा सड़क हाथसा हो जाते हैं आप देख सकते हैं किस तरीके से शेकपुर पुलिया पे यहां पे एक आलू की बोरियों से भरा हुआ ट्रक जो ह है कि गाएं जो है वो अचानक से सामने आगी थी उसके बाद स्पीड ब्रेकर पे जब ड्राइवर ने स्पीड ट्रक की कम करनी चाही तो अचानक से ट्रक जो है वो अनियंत्रित हो जाता है और बिल्कुल जो है आप देख सकते हैं साइड पर जाके तेड़ा हो के गिर जात पर जाती हैं मेरे ड्रोड पर में बढ़ा सकथ जाता है जिसमें आप देख सकते हैं ट्रक से और बिल्कुल बीच में से उसके गिरा हूए Alice सामने घ्राया जांने उसको देख कर ड्राइवर उसके बचाव में ड्रक व्र्रेक लेकर की को और speed breaker होता है और उसके बाद truck अन्यंत्रित हो जाता है और उसके कुछ जगा आगे इस तरीके से तेड़ा होके गिर जाता है और इसके अंदर जो समान पुलिस को सूचना दी थी पुलिस मौके पर पहुंची थी अब क्रेन की मदद से रख को साइड में लगवाया जाएगा ताकि इसको आवा गमन में जो है वाहनों को दिखता हो लेकिन अक्सर जब भी ऐसी खबरे दिखाते हैं तो कर नार्बिक न्यूस एक जिम्मदार बैलन्स हो जाता है यानि कि अर्नियंत्रित हो जाता है और वही उसी का नमूना आज यहां पे देखने को भी मिला इसके अलावा यह भी अपील की जाती है तो जब भी आप हाईवे पर हैं यह इस तरीके से आप खुली सड़क पे भी हैं तो आप अपनी स्पीड को कम से कम चली कि अचानक से कुछ आगे आ जाता है या आगे वाहन ब्रेक लगा देता है तो आप अचानक से ब्रेक लगा पाएं इतनी स्पीड नाओं की टकर हो जाए तो वही अपील आप से अक्सर की जाती है और पहले भी कई बर इस तरीके के हाथ से सामने आये हैं जिसमें गाए जो पशीया जो पशु बग़र होते हैं जंगली वह उचानक से हाईवे पर निकलके सडक पर निकलकि वाहनों के सामने आजाते और वाहन इतनी स्पीड में होते हैं कि स्पीड को कम करना मुश्किल हो जाता है जिसस doorㅋㅋ ऑश सकते हैं कि बड़ा हाथा होता है। बड़े बड़े वाहन और अगर उस समय भी कोई बड़ा वाहन आसपास होता है या कोई वाहन साइट से निकल रहा होता और जिस तरीके से एकदम दिर्चाओ के गिरा हुआ है कोई बड़ा सड़क हाथसा भी हो सकता था हालनकि वो जरूर बच जाता है दो लोग इसके अंदर मुझे इसे गनीमत रहती है उनकी जान जरूर बच जाती है लेकिन ट्रक का आप देखेंगे काफी भारी नुकसान हुआ है और सुबह सुबह बता जारे कि तीन साड़े तीन बजे का बड़ा हाथसा लेकिन अभी तक इसको सीधा नहीं करवाया गया जिसकी वज़े से जो आज आ रहे हैं उनको भी काफी तकलीफ हो रही है असपस के लोग भी आप ही कठा हो जाते तो अभी सबसे पहले तो इसको यहां से सीधा करवाया जाए और आप लोगों से भी यही अपील रहेगी कि आप लोग भी अपने वाहन को यातनियों के हिसाब से चलाया किजी बड झाल कि आप लोगों से नारें करना डितने मुश्चराण